नमस्कार दोस्तों आज हम इस विडियो में आइफोन 16 वर्सेस वीवो एक्स 100 प्रो 5 जी का फुल डेप्थ कंपारिजन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको विडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंध की बात करें तो 16 में 5.8 एक इंच जब की X100 प्रो 5 जी में 6.4 शे इंच की लेंग्ट मिलती है Width की बात करें तो, 16 में 2.82 इंच जब की X100 Pro 5G में 2.96 इंच की Width मिलती है बात करें थिकनेस की तो, 16 में 0.31 इंच जब की X100 Pro 5G में 0.35 इंच की थिकनेस मिलती है जो की 16 से ज्यादा है अब बात करते हैं वेट की तो, 16 में 170 ग्राम्स जब की X100 Pro 5G में 225 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है जो की 16 से ज्यादा है चलिए, अब हम दिस्प्ले की तुलना करते हैं दिस्प्ले टाइप की बात करें तो, 16 में OLED जब की X100 Pro 5G में AMOLED की डिस्प्ले मिलती है अस्पेक्ट रेशियो 16 में 19.5 रेशियो 9 जब की X100 Pro 5G में 20 रेशियो 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो, 16 में 6.1 इंचिस जब की X100 Pro 5G में 6.78 इंचिस मिलती है डिस्प्ले रेसलूशन, 16 में 1189 X2556 PX FHD+, और X100 Pro 5G में 1260 X2800 PX FHD+, मिलता है स्क्रीन जू बादी रेशियो 16 में 86.24 प्रतिशत जब की X100 Pro 5G में 89.87 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI डेंसिटी की तो, 16 में 461 पिक्सेल प्रति इंच जब की X100 Pro 5G में 453 पिक्सेल प्रति इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशताएं की जो की मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सब के पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों, सबसे पहले बात करें में कैमरा की तो, सोलर में 2 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की प्राइमरी कैमरा और आखे में अल्ट्रा वाइड अंगल कैमरा देखने को मिलता है और X100 Pro 5G की बात करें तो इसमें 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की primary camera, ultra wide angle camera और आखे में telephoto camera देखने को मिलता है बात करें विडियो camera की तो 16 में 16 different type के features मिल जाते है और X100 Pro 5G की बात करें तो उसमें 9 different type के features मिल जाते है अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो 16 में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 5 different features मिलते है और X100 Pro 5G में भी single camera देखने को मिलता है जिसमें 4 different features मिलते है आए अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU और RAM की जानकारी देखेंगे hardware में सबसे पहेले CPU जो की speak के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते है GPU की बात करें तो, 16 में Apple GPU 5 core graphics जबकी X100 Pro 5G में immortalized G720 MC12 मिलता है चिप सेट की बात करें तो, 16 में Apple और X100 Pro 5G में media tech dimensity 9300 मिलता है बात करें RAM की तो, 16 में 8 GB जबकी X100 Pro 5G में 16 GB RAM मिलती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो, 16 में 3 विकल्ट देखने को मिलता है जिसमें 128 GB 256 GB, 512 GB की storage मिलती है जबकी X100 Pro 5G में एक ही विकल्ट देखने को मिलता है जिसमें 512 GB storage मिल जाती है expandable memory दोनों phone में नहीं है operating system की बात करें तो, 16 में iOS V18 जबकी X100 Pro 5G में Android V14 देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते है colors की बात करें तो, 16 में 5 colors जबकी X100 Pro 5G में एक colors option मिलते है सब information देखने के बाद बात करें price की तो, 16 में 3 variant देखने को मिलते है जिसमें की 8 GB RAM 128 GB storage के साथ 89,900 रूपीज 8 GB RAM 256 GB storage के साथ 89,900 रूपीज 8 GB RAM 512 GB storage के साथ 89,900 रूपीज में मिलता है और बात करें X100 Pro 5G की तो उसमें एक ही variant मिलता है जो की 16 GB RAM 512 GB storage के साथ 57,090 रूपीज में मिलता है दोस्तों अब बात करते हैं prans and cons यानि की फायदे और नुकसान की तो आइफोन 16 में 8 फायदे और 8 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें Vivo X100 Pro 5G की तो उसमें 8 फायदे और 4 नुकसान देखने को मिलता है फाइनली बात करें है result की तो डिस्प्ले में दोनों फोन सेम ही है main camera में X100 Pro 5G आगे है front selfie camera में दोनों फोन सेम ही है performance में दोनों फोन सेम ही है दोस्तों अब हम same price में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले competitor phone की बात करें तो उसमें Google Pixel 8 A 5G है दुसरा Honor 200 Pro 5G है तीसरा Samsung Galaxy Z Flip 6 5G है और last competitor phone की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy Z Fold 6 5G है और ये सारे phone की details आपको description में मिल जाएगी प्रेयर दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो क्रिप्याय से like, share और subscribe करना न भूले